जय हिंद बच्चों, गुड मॉर्निंग, welcome, स्वागत है आपका समाधान स्टडी परिवार में। आप देख रहे हैं समाधान स्टडी, जो सबसे पहले अपडेट और लेटेस्ट जानकारी आपको सही समय पर पहुंचा देता है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं विज्ञान बायोलॉजी की बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास देख रहे हैं, जिसमें हम लोग जंतुओं का वर्गीकरण टॉपिक आपका कर रहे हैं। यहाँ पर उसमें मैं आपको करवा रहा हूँ, विथ क्वेश्चन करवा रहा हूँ, विथ टॉपिक करवा रहा हूँ, विथ उसका फैक्ट करवा रहा हूँ। तो यहाँ पर अगर एक बार आ चुके हैं आप लोग, मतलब यहाँ से आपको सिलेक्शन लेके ही जाना है। तो क्या आप सभी जो स्टूडेंट है, आपके पास नोटिफिकेशन आ चुका होगा, तो आप सभी स्टूडेंट जो है लाइव सेशन में जुड़ जाइए। बहुत मज़ा आता है गाइस आपके लाइव सेशन में जुड़ने पर, और इसमें आपको कुछ नया सीखने को मिलता है। डेली हम लोग कुछ नया सीखते हैं और जो है बहुत ही बेहतरीन कंटेंट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके लिए कोई भी आपको अमाउंट पे नहीं करना पड़ता, फ्री में पीडीएफ आपको मिलती है। पीडीएफ कहाँ मिलती है तो समाधान स्टडी टेलीग्राम ग्रुप, मैंने लिंक भी दे रखा है और आप लोग सर्च करके भी इससे ज्वाइन कर सकते हैं। तो जो स्टूडेंट अभी तक नहीं जुड़ पाया है तो सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए। अगर आप लोग जो भी अकाउंट चलाते हैं, जैसे कि इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम में भी समाधान स्टडी को फॉलो कर सकते हैं आप लोग, और जो है टेलीग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं। तो जिस भी अकाउंट से आप लोग जो भी चला रहे हैं, तो मैं चाहता हूं कि आप सभी स्टूडेंट जुड़े और बेनिफिट उठाए इस बेहतरीन सेशन का। तो देखिए आज मैं क्वेश्चन स्टार्ट कर रहा हूँ। आप लोग जो स्टूडेंट लेट हो चुका है तो वो लॉस उन्हीं का होगा। तो सभी प्यारे विद्यार्थियों को good evening, good morning, very good morning and very good morning. तो चलिए सेशन देखिए, पहला ही क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन है, मज़ा आएगा आपको और आप लोग को कुछ नया सीखने को मिलेगा। देखिएगा पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, जैसे कि दिख रहा होगा 84 नंबर का क्वेश्चन है। क्या आपका बेहतरीन क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक अंडज स्तनी है? स्लाथ होगा आपका, या फिर आपका बतख नोच होगा, या फिर कंगारू होगा, या फिर आपका घुस होगा। तो चार ऑप्शन आपके सामने है, चार में से एक को कमेंट्स करना है आपको, क्या होगा इसका बेहतर आंसर। 84 नंबर का क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर। क्या सभी स्टूडेंट जुड़ चुके हैं क्या? चलिए Aarti ji good morning, very good morning. चलिए अभी तक जो स्टूडेंट नहीं जुड़ पाया है उन तक सेशन को शेयर जरूर करना है। तो चलिए, क्या आपका अभी तक आंसर आना स्टार्ट नहीं हुए हैं? आप लोग जो है कमेंट्स कीजिएगा कि हाँ, और जब मैं आपको कमेंट्स करने बोल रहा हूँ तभी आप लोग कमेंट्स करें, और जब मैं आपको बोलूँगा कि अब कमेंट्स नहीं करना है, आपको जो है अब जो है इसके फैक्ट की ओर ध्यान देना है, तो आपको कमेंट्स नहीं करना है, ओनली फैक्ट की ओर ध्यान देना है। तो चलिए देखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। 84 नंबर का क्वेश्चन है, और क्या सभी स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर बी पर का है क्या? अगर आपका ऑप्शन नंबर बी आ रहा है तो बिल्कुल सही एंड बिल्कुल सही। अधिकतर स्टूडेंट ऑप्शन नंबर बी के साथ जाना चाहता है। वेरी गुड गाइस, आपका बदक नोच प्लेंटिपस इसका सही आंसर होगा option number B. Very good, अगर सभी विद्यार्थी ऑप्शन नंबर बी कर रहे हैं तो। चलिए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन क्या है, जियो में अत्यधिक विविधता का कारण क्या है? अभी जो है एक क्वेश्चन के बाद मैं फैक्ट बताऊंगा आपको कि क्या इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, बहुत ही बेहतरीन है, जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण क्या है? अनुकूलन होगा, सहभागिता होगा, या फिर क्या होगा, उत्परिवर्तन होगा, या फिर बहुगुणसूत्रता होगा। चलिए क्या होगा, ललिता जी बहुत ही बेहतरीन तरीके से सभी विद्यार्थियों को वेरी गुड मॉर्निंग गाइस। तो आप लोग लेट मत होइए, आप लोग जो है सात बजे तो सात बजे, छः बजे तो आप लोग जुड़ नहीं पाते हैं। क्या हो चुका है आप लोग को, या तो आपने पहले से पढ़ रखा है या फिर आप लोग जो है पढ़ना नहीं चाहते, दो ही ऑप्शन आपके पास होते हैं। चलेगा, तो क्या होगा, 85 नंबर का क्वेश्चन है। चलेगा, okay Akanksha ji option number C आ रहा है। चलिए सी यू ए आ रहा है। आराधना गुड मॉर्निंग गाइस। चलेगा, तो बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही शानदार आंसर आया है आपका। ऑप्शन नंबर ए अगर आपका आ रहा है तो बहुत सही एंड बहुत सही, मतलब बहुत ही बेहतर होगा अगर आपने ऑप्शन नंबर ए किया। अनुकूलन इसका करेक्ट होगा। जीव में अत्यधिक विविधता का कारण क्या होता है, वो अनुकूलन के कारण होता है। किसके कारण होता है सर जी? अनुकूलन, मतलब विपरीत परिस्थिति के कारण होता है यह। चलिए बढ़े क्या आगे, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कीट संवर्धन क्या है। अभी इसके बारे में मैं पूरा डिटेल पूर्वक बताऊंगा कि क्या है, कैसे होता है, क्या होता है, सब कुछ बताऊंगा। कीट संवर्धन क्या है, कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान, जीवाणुओं के अध्ययन करने का विज्ञान, या फिर आपका ऑप्शन नंबर सी क्या है सर जी? तो ऑप्शन नंबर सी आपके पास रखा है मछलियों के अध्ययन करने का विज्ञान, या फिर है कीटों को मारने का विज्ञान। लोग जो है इस क्वेश्चन को कर पाएंगे क्या, कीटों का संवर्धन क्या है। चलिए ओके, मॉर्निंग छः बजे से हमारा सेशन स्टार्ट होता है। मैं आपको बता दूं, पहले केमिस्ट्री, फिर बायोलॉजी, फिर फिजिक्स। आज मैं फिजिक्स भी आपको पढ़ाने वाला हूं। चलेगा, बताइए सभी स्टूडेंट, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। चलिए माँ जी, सोनाली, चलिए मिनी ऑप्शन नंबर ए, मतलब बहुत ही बढ़िया आंसर कर रहे हैं आप लोग, जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ। Very good very good very good. चलिए, जैसे कि आप लोग डेली मतलब निरंतर आने से बेनिफिट क्या मिलता है, आप लोग सही आंसर कर पाते हैं और सही से सभी आंसर आ रहे हैं, वेरी गुड। अगर आपका ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल सही होगा। क्या होगा अगर यहाँ पर आप लोग जाते हैं ऑप्शन नंबर ए के साथ, क्या होगा, कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान, तो बिल्कुल सही एंड बिल्कुल सही है। चलिए क्या होगा, कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान, option number A very good, अगर आपने ए प्रयास किया है तो। चलिए कितना स्टूडेंट ऑप्शन नंबर ए के साथ जाना चाहता है। और अंतिम में गाइस आप लोग अपने मार्क्स कमेंट्स नहीं करते, जो भी ऑफलाइन देखता है, जो भी ऑनलाइन देखता है, अपने अंतिम में मार्क्स कमेंट्स कीजिए कि आपने कितने मार्क्स गेन किया, आपका स्कोर। जैसे कि मैं थर्टी क्वेश्चन करवाता हूँ आपको डेली और विद उसके फैक्ट भी करवाता हूँ, तो थर्टी में आपके ट्वेंटी फाइव आते हैं या फिर आपके ट्वेंटी आते हैं, ताकि आपको ही ऐसा लगे कि हाँ सर हमने आज, अ, फिफ्टी सही किया, फिर सिक्सटी किया, फिर ट्वेंटी किया, मतलब आपका रेशो जो है बढ़ना चाहिए, जाकि घटना चाहिए, क्योंकि आप लोग डेली जुड़ रहे हैं। तो यही मैं चाहता हूँ कि आप लोग अपना रिव्यू जरूर प्रदान करें अंतिम में। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सर जी, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकीय जीव का उदाहरण है। तो एक कोशिकीय जीव का उदाहरण कौन सा है, कौन सा वर्ग जो आता है, प्रोटोजोआ आता है, एंथ्रोपाइट्स आता है, इकाइनोडर्मेट आता है, या फिर एनिलिडिया आता है। तो इस तरीके से आपका क्या आंसर होगा आप लोग को बताना है।
चलिए बिल्कुल, जो भी स्टूडेंट ऑनलाइन नहीं जुड़ पाता है ऑफलाइन अटेंड करे, कोई दिक्कत नहीं है, बट जो है आपका कॉन्सेप्ट जो है ऑनलाइन में जल्दी क्लियर होता है और आपका माइंड क्या होता है, फ्रेश होता है। ठीक है गाइस, इसलिए मैं कहता हूँ कि आप लोग लाइव जुड़ा करें। लाइव में हमसे आप लोग बातें कर पाते हैं, अंतिम के दो मिनट में आपको भरपूर बातें कर सकते हैं हमसे। चलेगा, ओके, बहुत ही बढ़िया सोनाली अमित, बहुत ही बढ़िया आंसर आ रहे हैं। ऑप्शन नंबर ए भी आ रहा है किसी स्टूडेंट का और ऑप्शन नंबर बी भी आ रहा है। तो चलिए कंप्यूटर महाशय किसके साथ जाना चाहेंगे? तो कंप्यूटर महाशय जाना चाहेंगे ऑप्शन नंबर ए के साथ प्रोटोजोआ। किसके साथ जाना चाहेंगे? प्रोटोजोआ के साथ जाना चाहेंगे, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अब मुझे कमेंट्स करके यह बता दीजिए आप लोग कि जो पायरिया रोग होता है, कौन सा सर जी? पायरिया, और यह कहाँ होता है और किसके कारण होता है? जल्दी से कमेंट्स आना चाहिए। अगर आप लोग रेगुलर समाधान स्टडी के स्टूडेंट हैं तो मैंने आपको कई बार बता चुका है, आप लोग इसका आंसर करेंगे कि पारिया, पायरिया जो है रोग किसके कारण होता है, देन कहाँ पर होता है। तब तक मैं इसको पूरा डिफाइन करके बताता हूँ आपके सामने। चलेगा, देखिए एक के जीव का उदाहरण कौन सा है सर जी? तो प्रोटोजोआ है। कौन सा? प्रोटोजोआ है। चलिए आगे देखिए, इसके जीव द्रव में एक या अनेक केंद्रक पाए जाते हैं, किसमें? प्रोटोजोआ में ही। उसके बाद देखिए प्रोटोजोआ एंटी अमीबा हिस्टोलिका का संक्रमण मनुष्य में 30 से 40 वर्ष के लिए बना होता है। चलिए तीर्थ में ओके, दांतों में होता है क्या आपका पायरिया, और किसके कारण होता है? प्रोटोजोआ। वेरी गुड गाइस, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया आंसर आ रहे हैं आपके, बहुत ही शानदार, मजा आ गया। चलेगा, एनिलिडिया के बारे में जान लेते हैं हम लोग कि यह शरीर का सबसे लंबा पतला द्विपाद समिति तथा खंडनों में क्या होता है, बटा हुआ होता है। इसका प्रचलन मुख्य काइटिन के बनी सीटी के द्वारा होता है। अगर इसका आपको प्रचलन पूछेगा किसका सर जी, तो एनिलिडिया का। तो कहाँ से होता है सर जी? सीटी के द्वारा होता है, जो काइटिन की बनी होती है। उसके बाद देखिए इसका रुधिर जो है लाल होता है एवं तंत्रिका तंत्र साधारण होता है। किसका सर जी? तो आपका एनिलिडियस का। किसका? एनिलिडिया का जो होता है रुधिर मतलब ब्लड कहता है उसका रेड होता है, और मानव का भी ब्लड क्या होता है, रेड होता है। उसके बाद जैसे इसका आपको एग्जाम्पल पूछ लेगा कि क्या सर जी, तो आपका केचुआ होगा और जोक। और किसान का मित्र किसे कहा जाता है? केचुए को ही किसान का मित्र कहा जाता है। यह भी क्वेश्चन मैंने आपको करवा रखा है। चलिए इकाइनोडर्मेटा की बात कर लूँ तो यह संघ के सभी जीव के हाथ समुद्र में पाए जाते हैं, जैसे कि स्टारफिश कहाँ होती है, समुद्र में होती है। तो इस तरीके से आप लोग इसे सही कर पा सकते हैं और इतने सारे फैक्ट है, आपको ध्यान रखना है। चलिए चलिए शिवा नागपुर जी स्वागत है आपका, बिल्कुल शानदार तरीके से। देखिएगा डॉल्फिन के समूह को क्या कहा जाता है, डॉल्फिन के समूह को क्या कहा जाता है आपका? देखिए गैंग कहा जाएगा या फिर आपका पार्ट कहा जाएगा, कॉलोनी कहा जाएगा या फिर आपका स्तूप कहा जाएगा। तो सभी स्टूडेंट ध्यान रखिए इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे बना पाएंगे। 88 नंबर का क्वेश्चन है और बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। आपको इस तरीके से इस पैटर्न पर आपको एग्जाम में, जैसे कि आपको पता है सर जी कि neet की एग्जाम, जिन स्टूडेंट ने neet का फॉर्म डाला है तो 12 सितंबर को आपको एग्जाम होना है और हमारे पास एक मंथ बचा है, मतलब हमारे पास 28 डेज बचे हुए हैं। अगर आप लोग सही से मेहनत करते हैं, पुरानी क्लासेस देखते हैं तो आप एग्जाम आसानी से क्रैक कर सकते हैं। चलिए ओके, ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, अधिकतर स्टूडेंट ऑप्शन नंबर ए के साथ जाना चाहता है। चलिए 88 नंबर का क्वेश्चन है और बहुत ही बढ़िया, अगर आपका 88 का ए नहीं होगा इसका राइट आंसर होगा पॉड। ठीक है गाइस, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट होगा। कंप्यूटर वहां से जाना चाहेंगे ऑप्शन नंबर बी के साथ और अधिकतर स्टूडेंट ऑप्शन नंबर ए प्रयास कर रहे थे तो ए नहीं, आपको खुद के कॉन्फिडेंस से आंसर करना है। ऐसा नहीं कि सर हम उन्होंने आंसर, जैसे कि किसी ने आंसर ए किया तो आप लोग ए ए ए ए लगाते हैं। एग्जाम हॉल में ऐसा नहीं होता, आप अकेले बैठे रहते हैं और आपको अकेले ही निर्णय लेना रहता है। तो आपसे निवेदन है कि आप खुद के आंसर करें, अगर नहीं पता हो तो बिल्कुल आंसर ना करें। मैं आपको फैक्ट भी बताऊंगा और आंसर भी बताऊंगा, ठीक है। बट जो है आगे वाले का देख कमेंट्स ना करें कि सर उसने ए किया है क्योंकि वो डेली आंसर डेली अटेंड कर रहा है क्लास में तो वो सही बना पा रहा है, तो क्या हम भी क्या ऑप्शन नंबर ए करेंगे? तो नहीं, आपको खुद के कॉन्फिडेंस से सिलेक्शन लेना है। ऐसा नहीं कि हम दूसरे के डिपेंडेंट रहे, हम सर खुद से ही सिलेक्शन लेंगे। चलिए, तो अब आप लोग को ध्यान रखना है, खुद पर ही मेहनत कर, दूसरों की नकल नहीं करना है। देखिए डॉल्फिन के समूह को पॉड कहते हैं, ध्यान है। डॉल्फिन को म-, आ, मनमोहन सिंह सरकार द्वारा राष्ट्रीय जलीय पशु घोषित किया गया है। किसे सर जी? डॉल्फिन को। डॉल्फिन गंगा नदी में सबसे अधिक मिलती है। कहाँ मिलती है डॉल्फिन? तो डॉल्फिन गंगा नदी में सबसे अधिक मिलती है। संख्या में भारी कमी आई है, ये तो पता है आपको। चलिए, नदी प्रदूषण डॉल्फिन एवं जलीय जीव को क्षति पहुंचा रहा है और मधुमक्खी एवं चांदी के समूह को कॉलोनी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कॉलन। तो यह सब कुछ ध्यान रखना है आपको। कॉलन किसे कहते हैं, पॉप किसे कहते हैं, दोनों मैंने बता दिया है आपको। चलिए Bharti ji good morning, very good morning. एक बार सभी स्टूडेंट क्लैपिंग कर दीजिए, जितने स्टूडेंट हम लोग चाहते थे उतने स्टूडेंट हो चुके हैं, तो आप क्लैपिंग जरूर से करिएगा। चलिए सभी स्टूडेंट देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़िएगा। देखिए 18 नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, पीछे की ओर उड़ने वाला एकमात्र पक्षी कौन सा है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन पूछा गया है कि जो पीछे की ओर उड़ता है वह एकमात्र पक्षी कौन सा है? हेमिंग बर्ड होगा, कीवी होगा। कीवी तो उड़ नहीं सकता, यह आपको पता है, मैंने बता चुका है। अल्ट्रा टोल्स होगा या फिर बॉज होगा, अल्ट्रा अल, अ, अल्बाट्रॉस होगा या फिर आपका बाज होगा। बाज तो आपको पता है। चलिए बताइए आपको कि किस तरीके से और क्या आंसर होगा इसका। चलिए कितना स्टूडेंट जुड़ पाया है, आप लोगों ने सेशन को शेयर क्यों नहीं किया गाइस? जल्दी से जाइए उन स्टूडेंट को पकड़ के लाइए जिनने फॉर्म डाला है। इतने कम स्टूडेंट ने फॉर्म तो डाला नहीं होगा, मुझे तो पता है। आज तो तहलका मचना ही चाहिए था गाइस, क्योंकि बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही शानदार सेशन है। चलिए okay, very good very good. चलिए इसके बाद फिजिक्स की क्लास कराऊंगा, बेसिक से स्टार्ट कर रहा हूं मैं। आज यूनिट पढ़ाऊंगा आपको कि यूनिट क्या होती है, और 30 डेज में आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट। फिजिक्स का ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं रहेगा जो आपसे नहीं बन पाएगा। चलिए विथ न्यूमेरिकल भी बताऊंगा कि कैसे हम लोग न्यूमेरिकल को सॉल्व कर पाते हैं। चलिए option number A humming bird is a correct answer. अगर कंप्यूटर वहां से ऑप्शन नंबर ए के साथ जाना चाहते हैं तो आप भी ऑप्शन नंबर ए के साथ जाना चाहेंगे। चलिए ओके, ओके प्रिया, ललिता, जय, चलिए बिल्कुल बेसिक से ही पढ़ाएंगे और विथ टॉपिक पढ़ाएंगे, आपको मजा आएगा। Humming bird is a correct answer. अगर आपने ऑप्शन नंबर सी किया है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। हमिंग बर्ड पीछे की ओर उड़ने वाला पक्षी है, यह ध्यान रखना है। कीवी न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी है और जो उड़ नहीं सकता है, यह भी ध्यान रखना है। नकल करने में कुशल पक्षी लायर बर्ड ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, जो नकल करता है किसकी, दूसरे की। तो आपको नकल करना है क्या? नहीं सर जी, हमें तो नकल नहीं करना है। बिल्कुल neet, मैं जो आपको क्लास ले रहा हूँ गाइस, neet लेवल की ही क्लास ले रहा हूँ। आपको इस तरीके से इजी क्वेश्चन रहते हैं तो इजी क्वेश्चन आपके टॉपिक वाइज करवा रहा हूँ इसलिए इजी, बट मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ओनली neet लेवल का, ठीक है। अगर उस लेवल को आपने पकड़ लिया मतलब आप कोई भी एग्जाम क्रैक कर सकते हैं, यह आपको ध्यान रखना है। चलिएगा, अफ्रीका में कालाहारी मरुस्थल में शुतुरमुर्ग नामक पक्षी पाया जाता है। अभी शुतुरमुर्ग क्या है, तो शुतुरमुर्ग पता है, शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ा होता है, यह भी ध्यान रखना है। चलिए, विश्व का सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग है, हमिंग बर्ड विश्व का सबसे छोटा पक्षी। यह दोनों कंसेप्ट आपको ध्यान रखना है एग्जाम में, चाहे वो Gk से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ ले या फिर आपको बायोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ ले, तो हमसे सर दोनों ही बनना चाहिए, दोनों ही इजी क्वेश्चन है कि शुतुरमुर्ग जो है आपका विश्व का सबसे बड़ा पक्षी है और हमिंग बर्ड विश्व का सबसे छोटा पक्षी है। चलिए चलिए तो बिल्कुल अभी बातें ना करें गाइस, आपको बातें करने का भी टाइम मैं दूंगा, मेरे साथ आप लोग बातें बहुत कर सकते हैं अंतिम के दो मिनट में। अभी आप लोग जो है आप लोग क्लास के कंटेंट की ओर ध्यान दें, चलेगा। देखिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्टोपस में खून का रंग कौन सा होता है। मैंने अगर आप लोग हमसे रेगुलर जुड़े हुए डेली क्लास में आए हैं तो गाइस इस क्वेश्चन का आंसर तो आप लोग सही करेंगे। क्या करेंगे? सही करेंगे। खून का रंग कैसा होता है किसका? ऑक्टोपस का। चलिए बहुत ईजी क्वेश्चन है जो मैंने पहले बता रखा है। चलिए वेरी गुड वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। कितना स्टूडेंट सही कर पाएगा गाइस देख लेते हैं हम लोग। कंप्यूटर महाशय भी बहुत ही बढ़िया बता रहे हैं हमें। चलिए okay very good very good, बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही शानदार आंसर आ कर रहे हैं आप लोग। चलिए तो देखिए क्या राइट आंसर की ओर बढ़े क्या हम लोग। चलिए राइट स्टूडेंट बहुत ही सही भी आंसर कर रहे हैं और कोई कोई स्टूडेंट जो है 80% स्टूडेंट जो है बिल्कुल सही कर रहे हैं। तो 90 नंबर का क्वेश्चन है, बेहतरीन तरीके से ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट होगा। क्या होगा? ब्लू, नीला इसका करेक्ट आंसर होगा। अगर आपने ऑप्शन नंबर बी किया है बिल्कुल सही एंड बिल्कुल सही, सभी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर बी ही कर पा रहे हैं, ब्लू ब्लू ब्लू, ठीक है बिल्कुल सही। कैसा होता है? नीला होता है। और ऑक्टोपस का प्रचलन का नाम क्या है? श्रृंगमीन होता है। अगर उसका प्रचलन का नाम पूछ लेंगे तो क्या होगा? श्रृंगमीन। इसके शरीर में तीन भागों में विकसित होता है। ऑक्टोपस का शरीर किस कितने भागों में विकसित होता है? तो यह तीन भागों में विकसित होता है। कौन कौन सा? सिर, अंतरांग और पाद। कितने भाग सर जी हुए? इसके तीन पार्ट हुए हैं। उसके बाद देखिए इसमें श्वसन गिल्स या निडीरिया के द्वारा, ध्यान रखना है आपको कि जो इसमें श्वसन है, श्वसन कैस किसमें होता है सर जी? तो श्वसन इसमें गिल्स के द्वारा होता है। और इसका उत्सर्जन किसके द्वारा होता है? तो वृक्क द्वारा, इसका किडनी वृक्क के द्वारा क्या होता है? इसका उत्सर्जन होता है। उसका उत्सर्जन को पूछ लेगा तो क्या हो सर जी? वृक्क होता है। तो इतना आपको ध्यान रखना है।
चलिए आप जो है बातें ना करें गाइस, मैं बातें करने का भी टाइम दूंगा आपको। आप लोग बातें करते हैं मतलब इसका मतलब यह है कि आप जो है मैं कंटेंट जो आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, जो मैं आपको अपना हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ, क्या आप लोग उसे हंड्रेड परसेंट ले नहीं पा रहे क्या? चलिए आपको परेशानी क्या है तो जो है इस कंटेंट पर ध्यान दे, मैं आपसे बातें करूंगा। मैं आपके जितने भी डाउट है, जितने भी आप लोग कमेंट्स कर रहे हैं कि सर फॉर्म कब निकलेंगे, काउंसलिंग कब होगी, neet क्या है, ये क्या है, वो क्या है, पूरे आपके आंसर मैं प्रोवाइड करूंगा। बट जो मैं अभी आपको, मैं अगर मैं यहाँ से भूल जाऊंगा तो आपका लॉस होगा, जो मैं आपको देना चाहता हूँ वह नहीं दे पाऊँगा। इसलिए अभी जो है मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग अभी जितने भी डाउट है, अगर आपको जो क्वेश्चन ही पूछना है तो अंतिम के दो मिनट में जुड़िए, ठीक है। और जो स्टूडेंट पढ़ना चाहता है वह जो है यहाँ पर बैठा रहे, चलेगा। सर जी आगे देखिए, सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? अफ्रीका हाथी, नर दहिरिया घोड़ा, ब्लू व्हेल या फिर नर हैमर हैंड शार्क होगा। चलिए सभी स्टूडेंट बताइएगा क्या आंसर होगा यहाँ पर। अब कीप साइलेंट, ओनली यस या नो करें, समझ में आए तो यस कीजिएगा, अन्यथा चुपचाप रहिएगा। चलेगा 91 नंबर का क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया और बहुत ही शानदार। तो कंप्यूटर वहां से किसके साथ जाएगा? ब्लू व्हेल के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया गाइस, बहुत ही शानदार। Sarita ji, Pallavi ji, option number C very good. अगर आपका ऑप्शन नंबर सी आ रहा है मतलब सही एंड सही होगा, मतलब सही आप लोग सही दिशा की ओर जा रहे हैं। अब आप लोग को कोई भी एग्जाम क्रैक करने से रोक नहीं सकता। चलिए okay okay, blue whale is a very right answer. स्तनी वर्ग में रक्त का सबसे अधिक तापमान किस बकरी में होता है। और मध्य प्रदेश में आपको ध्यान रखना है कि मध्य प्रदेश के आप लोग निवासी हैं, मुझे पता है, तो आपके शहर में सबसे ज़्यादा क्या पाई जाती है? बकरियाँ पाई जाती है। चलिएगा आगे देखिए, इसका औसतन ताप पूछ लेगा आपको कितना होता है, और मैंने आपको बताया है इसका होता है थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस। कितना होता है सर जी? अगर इसका औसतन तापमान कितना होता है? थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस। और माइनस थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस पर क्या होता है, अगर आपको पता है तो आप लोग बता दीजिए। माइनस थर्टी नाइन डिग्री के बारे में मैंने कुछ कॉन्सेप्ट आपको बताया था, अगर याद हो तो बता सकते हैं आप लोग। चलिए कितने स्टूडेंट को याद है कि अब मैंने माइनस थर्टी नाइन डिग्री पर क्या होता है सर जी? चलिए कमेंट्स तो नहीं आ रहे हैं। चलिए नो आइडिया। चलिए किसको पता है जल्दी से बताइए। बिल्कुल सही कहा, किसने सही कहा गाइस? चलिए माया जी बिल्कुल। तो पारा जो है माइनस थर्टी नाइन डिग्री पर जमता है, कहा कमरे पर। तो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, यही है बेनिफिट मिलता है रेगुलर रहने का। चलिए डक विल्स प्लेटिनम एकमात्र विषैला स्तनी है, यह आपको ध्यान रखना है। चलिए सर जी आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसमें अधिकतम पैर होते हैं? मकड़ी में, सहस्त्रपाद में, या फिर आपका गोजर में, या फिर आपका व्यवधान पंथ में। चलिए, तो सबसे अधिक पैरों की संख्या किसमें होती है यह आपको बताना है। तो देखिए गाइज, आपने तो ओनली क्या पढ़ा है सर जी, हमने तो ओनली मकड़ी को देखा है, तो मकड़ी को देखा है तो मकड़ी ही आंसर ना करे, कुछ सोचिए, अगर नहीं बनता है तो बिल्कुल मैं आपके साथ बैठा हूँ, हर आपके आंसर प्रोवाइड करूँगा। चलिए, तो इसका आंसर होगा मिलीपेड। क्या होगा? मिलीपेड। अगर आपका ऑप्शन नंबर बी आ रहा है बिल्कुल सही, सहस्त्रपाद मतलब मिलीपेड इसका सही आंसर होगा अगर आपका ऑप्शन नंबर बी आ रहा है। और कितने पैर होते हैं सर जी इसमें? तो 750। कितने पैर होते हैं अभी तक तो आपने सुना सुना भी नहीं होगा और आपने कभी देखा भी नहीं होगा। बिल्कुल सर जी ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। और कीट वर्ग को कहाँ रखा है, तो किस संघ में रखा गया है कीट वर्ग को? इंसेक्ट को किस वर्ग में रखा गया था? पहली क्लास में आपको बताया था मैंने, यह आर्थ्रोपोडा संघ में रखा गया है। किस संघ में सर जी? आर्थ्रोपोडा संघ में रखा गया है। उसके बाद देखिए आर्थ्रोपोडा संघ के प्राणी के देह गुफा किसकी बनी होती है? हीमोसीली कहलाती है। क्या कहलाती है? हीमोसीली कहलाती है। और कीटों में छह पाद और चार पंख होते हैं। अगर कीटों की बात कर लूँ मैं, इंसेक्ट की बात कर लूँ, तो कितने पैर होते हैं सर जी इसमें? इसमें क्या होती है, आ, पाद कितने होते हैं? छह पाद होते हैं और चार क्या होते हैं? पंख होते हैं। यह ध्यान रखना है। और कॉकरोच के बारे में एक कंसेप्ट ध्यान रखना है कि कॉकरोच के हृदय में कितने कक्ष होते हैं, तो सर जी तेरह कक्ष होते हैं कॉकरोच के हार्ट में। चलिए उसके बाद क्या रखेंगे, तो चींटी एक सामाजिक प्राणी है। चींटी क्या है? एक सामाजिक प्राणी है जो स्व विभाजन प्रदर्शित करती है। क्यों इसे सामाजिक प्राणी कहा गया? क्योंकि चींटे कहाँ निकलती है सर जी? तो हमारे होम में निकलती है, इसलिए इसे सामाजिक प्राणी कहा गया है। तो इतना कंसेप्ट आपको ध्यान रखना है, ठीक है गाइस। इतने सारे कंसेप्ट आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ गाइस, मैं थर्टी क्वेश्चन करवा रहा हूँ और फैक्ट तो मैं थर्टी से ज़्यादा मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, दो सौ तीन सौ जो है मैं आपको फैक्ट प्रोवाइड करता हूँ। तो आप अगर आप लोग सही से मेहनत करते हैं तो आप एग्ज़ाम जरूर से क्रैक करेंगे। है यहाँ पर उनका नाम रोशन हो और आप लोग यह कहें कि सर सिलेक्ट होके गए। चलिए यही चाहते बस हम। और जिन स्टूडेंट ने अभी तक जो है लाइक नहीं किया गाइस, तो लाइक आप पर डिपेंड करता है, अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक कर सकते हैं। चलिएगा देखिए लीमर क्या है। चलिए लीमर क्या है? मानव शरीर का एक हड्डी, कैंसर के विकास का एक प्रकार, एक साधारण मशीन या फिर आपका मेडागास्कर में पाया जाने वाला एक जानवर। 93 नंबर का आंसर क्या होगा? बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। चलेगा 93, ओके बहुत ही बढ़िया। ए भी आ रहा है, डी भी आ रहा है। अधिकतर स्टूडेंट अलग-अलग भी प्रयास कर पा रहे हैं। चलिए ललिता जी, उदय जी बहुत ही बढ़िया। चलिए ओके, धन्यवाद आपका। अगर आप फर्स्ट में ही लाइक कर देते तो बोलना ना पड़े, बस यही चाहता हूँ मैं। चलिए ऑप्शन नंबर डी, अधिकतर स्टूडेंट ऑप्शन नंबर डी के साथ जाना चाहता है। और क्या बहुत ही बढ़िया तरीके से सभी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर डी के साथ जाना चाहेंगे? क्या कंप्यूटर महाशय भी जाना चाहेंगे आप ही के साथ? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट एंड बिल्कुल करेक्ट होगा। मेडागास्कर में पाया जाने वाला एक जानवर, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए कितना स्टूडेंट डी के साथ जाना चाहता है? अधिकतर student option number D, option number D जाना चाहता है।
चलिए ओके, दुर्गा सिंह, प्रांजल, बहुत ही बढ़िया गाइस, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट होगा। सागर में अवस्थित है। अगर आपसे पूछ लेगा जीके का क्वेश्चन है यह कि मेडागास्कर कहाँ है, तो मेडागास्कर आपका हिंद महासागर में है और मेडागास्कर हिंद महासागर में अवस्थित सबसे बड़ा द्वीप है। अगर पूछ लेगा आपको कि ये कहाँ, किसका, कौन क्या है, तो यह सबसे बड़ा द्वीप है, तो यह आपको ध्यान रखना है। चलिए बढ़े के हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 94 नंबर का क्वेश्चन है गाइस, समझते हैं कि क्वेश्चन में पूछा गया गया मगरमच्छ के बच्चों को क्या कहा जाता है। क्वेश्चन तो बड़ा उटपटांग पूछा है सर जी कि मगरमच्छ के बच्चों को क्या कहा जाता है। चलिए बताइए, कोडलिंग कहा जाता है, गोसलिंग कहा जाता है, फिरलिंग कहा जाता है या फिर हैचलिंग कहा जाता है। चलिए 94 नंबर का क्वेश्चन है, बहुत ही खतरनाक टाइप का क्वेश्चन पूछ लिया जो हमने आज तक तो पढ़ा ही नहीं होगा, आपने आज तक ऐसा क्वेश्चन पढ़ा नहीं होगा। चलिएगा, okay very good very good. चलिए सर 94 का बी होगा। आंचल जी बहुत ही बढ़िया, माया, सोनू, प्रीति, राखी, बहुत ही बढ़िया, सभी स्टूडेंट बहुत ही बढ़िया आंसर कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। और 94 का क्या आंसर कर पा रहे हैं वह ऑप्शन नंबर डी होगा गाइस। थोड़ा ध्यान रखिएगा, थोड़ा हार्डली क्वेश्चन था। क्या होगा, हैचिंग कहेंगे, मगरमच्छ के बच्चों को क्या कहेंगे, हैचिंग कहेंगे। और इस वर्ग में रखा गया है तो सरीसृप, रेप्टाइल्स जो रेंगने वाले कीड़े होते हैं ना, उन्हें रखा गया है सरीसृप में, मतलब जो सांप को और आपके मगरमच्छ को सरीसृप में रखा है। उसके बाद देखिए इस वर्ग के प्राणी में मछली, सांप, घड़ियाल, कछुआ आदि आते हैं। किस में सर जी, सरीसृप में आते हैं। उसके बाद देखिए वास्तव में स्थलीय कशेरुकी जंतु है। इस वर्ग के प्राणी को दो जोड़ी पाद होते हैं। इसमें पैरों की संख्या, पाद कितने होते हैं सर जी, तो दो जोड़ी पाद होते हैं। सरीसृप वर्ग के प्राणी फेफड़ों से श्वास लेते हैं। जो सरीसृप वाले प्राणी हैं वह किससे श्वास लेते हैं सर जी, तो यह फेफड़ों से श्वास लेते हैं, यह आपको ध्यान रखना है। और मी, आ, मीजोजोइक युग को रेप्टाइलों का युग भी कहा जाता है, यह भी ध्यान रखना है। और नागराज सांप घोंसला बनाता है। कौन सा सांप घोंसला बनाता है, तो नागराज जो है घोंसला बनाता है, यह भी ध्यान रखना है। और हिलोडर्म जहरीली छिपकली होती है, यह भी ध्यान रखना है। इतना सा कंसेप्ट है, आपको ध्यान रखना है। अब देखिए क्वेश्चन तो एक ही था आपका, बट मैंने कितने सारे फैक्ट आपको प्रोवाइड किया है। तो क्या आप जो है क्लास कैसी लग रही है, अपना रिव्यू जरूर प्रदान करेगा इसकी आपको क्लास कैसी लग रही है, आप कुछ सीख रहे हैं, बहुत से कंसेप्ट आपको आज मिलने वाले हैं और मिल भी रहे हैं। देखिएगा स्तनी वर्ग मतलब मेमेलिया स्तनी वर्ग स्तनधानी वर्ग से संबंधित है। इनमें निम्नलिखित में से एक आता है, वह कौन सा है आप लोग को बताना है। एक नहीं आता वह कौन सा है, चूहा, छिपकली, बिल्ली या फिर आपका सुअर। चलिए बताना है आपको 95 नंबर का क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट्स कीजिए क्या होगा। फिजिक्स की क्लास में जुड़िएगा गाइस, एक बार जो है फिजिक्स की क्लास भी लीजिएगा, आपको मज़ा आएगा। बेसिक से स्टार्ट करने वाला हूँ मैं अभी जो है आठ बजे से फिजिक्स की क्लास लूँगा, बहुत ही शानदार और बहुत ही बेहतरीन क्लास होने वाली है। चलिए बेसिक लेवल से स्टार्ट करूँगा, यूनिट वन जो आपका यूनिट एंड मेजरमेंट होता है वहाँ से स्टार्ट करूँगा। चलिए ओके वेरी गुड, 95 नंबर का आप लोग आंसर बहुत ही बढ़िया कर रहे हैं, ऑप्शन नंबर बी कर रहे हैं, बहुत ही बढ़िया गाइस। अभी आपने अगर आपका ध्यान है क्लास में तो अभी मैंने थोड़ी देर पहले छिपकली के बारे में बताया था, तो आप लोग क्लास में प्रेजेंट माइंड रहा करेंगे, एब्सेंट माइंड ना करें। जितना भी स्टूडेंट गलत करेगा तो इसका मतलब आपका प्रेजेंट माइंड नहीं है। देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी कर रहे हैं तो आप लोग जो है गलतियाँ ना करें। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, छिपकली करेक्ट होगा। चलेगा, मनुष्य स्तनधारी वर्ग में छिपकली को नहीं रखा गया है। छिपकली सरीसृप है, रेप्टाइल्स है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था। चलिए सरीसृप वर्ग में प्राणी वास्तविक में स्थलीय कशेरुकी प्राणी होता है। इस वर्ग में प्राणी के अंगकाल पूर्णतः क्या होते हैं, अस्थिल होते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। 96 नंबर का क्वेश्चन है, क्वेश्चन को पढ़ते हैं। चलिए और इसका आंसर भी आपको करना है, ठीक है गाइस। चलेगा, होमोसेपियंस के रूप में वर्गीकृत किए जाने वाले प्रारंभिक होमो होमिनाइज्ड थे। चलिए क्या थे, आर्गेस्टर लाइन थे, क्रोम मैग्मीन थे, या फिर आपका निएडरथल थे, या फिर आपका प्रोकॉन्सल थे। चलिए बहुत ही थोड़ा उपकटाम क्वेश्चन है, बताइए। चलिए कोई दिक्कत नहीं गाइस, आप लोग जो ऑनलाइन आना चाहता है ऑनलाइन जुड़ेगा। ऑनलाइन में आपको मज़ा आता है, मुझे तो यह पता है कि इतना स्टूडेंट ऑनलाइन जुड़ा हुआ है तो उनको तो मज़ा आता होगा, और आप लोग ऑफलाइन देखना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, कोई इशू नहीं हमें, आप लोग ऑफलाइन देख लीजिए। 96 नंबर का क्वेश्चन क्या होगा, बहुत ही बढ़िया और बहुत ही सही आंसर। अगर आप सभी का ऑप्शन नंबर बी आया है तो मेमीन तो बिल्कुल सही होगा, option number B correct and correct होगा। आधुनिक मानव है, यह ध्यान रखना है। प्रोकॉन्सल जो बिना पूंछ वाले बंदर होते हैं, यह ध्यान रखना है। चलिए देखिएगा यहाँ पर कुछ फैक्ट रखा है, इसे आप लोग को लर्न करना है, ठीक है। यह लर्न करने के लिए आपको प्रोवाइड है, बहुत ही शानदार और बहुत ही महत्वपूर्ण। बढ़ते हैं हम लोग आगे। चलिए सेशन को शेयर नहीं करना है क्या आपको, सेशन को शेयर करेगा इस। कितना स्टूडेंट जो है सोशल अकाउंट चलाता है, जैसे कि इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, चलिए फेसबुक आईडी, जो व्हाटएवर आप लोग चलाते हैं, हर जगह आपको सेशन को शेयर करना है, ठीक है गाइस। और जो भी स्टूडेंट जो है समाधान स्टडी के साथ जुड़ा है, टेलीग्राम में जुड़ना मत भूलिएगा गाइस। और इंस्टाग्राम जो भी स्टूडेंट चलाता है, इंस्टाग्राम में समाधान स्टडी को फॉलो कीजिएगा, लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप लोग वहां से जुड़िए। क्या बेनिफिट क्या मिलेगा, जिससे कि आपको आप किसी भी नई अपडेट से वंचित नहीं होंगे। आपको सही समय पर अगर आपको टेलीग्राम में ना मिले तो आपको इंस्टाग्राम में अपडेट मिलेगी, अब इंस्टाग्राम में नहीं मिलेगी तो आपको यूट्यूब पर मिलेगी, हर जगह। जैसे कि हमें बताना रहता है आपको कि कोई लेटेस्ट अपडेट आई है तो हम वहाँ पर पोस्टर के माध्यम से बताते हैं और आपको वीडियो बनाना है तो यूट्यूब पर वीडियो डालते हैं। इसलिए आप हर जगह समाधान स्टडी से जुड़े रहिए, ठीक है गाइस, जिससे कि आपको बेनिफिट हो। मैं चाहता हूँ कि कोई भी ऐसी अपडेट जो आप जिससे वंचित ना रहें। चलिए बताइए 97 नंबर का क्वेश्चन है, क्या है? साइबेरिया आईबेल्स क्या है? पहाड़ी शेर, बड़ी और भारी बकरियां, पहाड़ी हिरन या फिर एक प्रकार का घोड़ा। चलिए सभी स्टूडेंट बताइए 97 नंबर का क्या आंसर होगा। तो चलिए इस आंसर को करते हैं, कितना स्टूडेंट सही कर पाता है वह भी जान लेते हैं। अगर आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है गाइस, डी नहीं होगा और बी भी नहीं होगा और बी होगा, ठीक है गाइस, क्या होगा 97 नंबर का। अगर आपने बी प्रयास किया तो बिल्कुल सही। बड़ी और भारी बकरियां, क्या होगा? बड़ी और भारी बकरियां, इसका करेक्ट आंसर होगा। जमुनापारी बकरी की नस्ल क्या है? उत्तम नस्ल है। अगर आपके घर में बकरियां पाल भी रहे तो पापा को बोलिए कि सर पापा हम लोग कौन सी बकरी पालेंगे? जमुनापारी बकरी पालेंगे, जिसकी नस्ल क्या होती है? उत्तम नस्ल, बहुत महंगी बकरी यह बिकती है। चलिए जमुनापारी बकरी लगभग दो लीटर दूध देती है। अगर दूध की बात कर लूँ तो कितना सर जी, क्योंकि उत्तम नस्ल, उत्तम नस्ल होती है इसलिए इसका दूध भी कितना देती है, दो लीटर दूध देती है। बकरियों का दूध अधिक वसा और गुणवत्ता युक्त होता है, इसलिए आप लोग क्या करेंगे, मॉर्निंग में दूध पियेंगे, ना कि आप क्या पियेंगे, टी पियेंगे, चाय पियेंगे, ऐसी गलती ना करें। आप लोग दूध पिए और अपना दिमाग बिल्कुल स्वस्थ, ऊन भी प्राप्त किया जाए। बकरियों से दूध, मांस, ऊन, यह सब कुछ नहीं है। चलिएगा बढ़ते हैं आगे। 98 नंबर का क्वेश्चन है, सर जी बनाते हैं इसे कैसे बना पाएंगे, क्या है क्वेश्चन और क्या लैंग्वेज पूछा गया है। ओरियोलॉजी किसका अध्ययन कहलाता है? ओरियोलॉजी किसका अध्ययन कहलाता है? भगवान, सपने, नींद, रंग, प्यार, मोहब्बत, इस पर ध्यान नहीं देना है आपको। किस पर ध्यान देना है? क्वेश्चन पर ध्यान देना है। किसका अध्ययन कहलाता है? ओरियोलॉजी। चलिए सभी स्टूडेंट ध्यान रखे हैं क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। चलिए इतना कम स्टूडेंट आएगा इस, अधिक से अधिक स्टूडेंट जुड़िए। आपके पास एक महीना, अगर आप लोग neet की एग्जाम जिन स्टूडेंट ने डाला है तो आपके पास एक मंथ बचा, एक मंथ भी नहीं बचा हुआ जैसे आज की चौदह तारीख हो चुकी है, आपके पास ट्वेंटी एट डेज बचा हुआ है। तो सही से मेहनत करें। अगर आपका इसके बाद PNST देना है, आपको PVFT देना है, डाइट देना है, मतलब MP की हर एग्जाम में जो भी जिसमें भी साइंस पूछा जाएगा इसमें आप परिपूर्ण है, इतने इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। चलिएगा, ओके वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया आंसर कर रहे हैं और बहुत ही शानदार आंसर कर रहे हैं। तो 98 का क्या आंसर होगा सर जी? तो बहुत ही बढ़िया, अगर आपने ऑप्शन नंबर बी क्या है, सपनों के अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। वेरी गुड, अगर आप सही कर रहे हैं। सपना पर अभी जो है क्या है, शोध जारी है, सही निष्कर्ष नहीं निकलना जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं सर जी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, डॉक्टर सलीम मोइजुद्दीन अली अब्दुल किसके लिए प्रसिद्ध है? पक्षी विज्ञान के लिए, ऑर्निथोलॉजी के लिए, शल्य चिकित्सा के लिए, या फिर आपका वकील के लिए, कंप्यूटर विज्ञान के लिए। चलिए बहुत इजी क्वेश्चन है, अगर आप सही में क्वेश्चन को एक बार पुनः आप रिपीट करके पढ़े तो इसे आप लोग आसानी से बना पाते हैं।
बिल्कुल नहीं गाइस, डेट बिल्कुल आपके एग्जाम 12 सितंबर को होना है। चलिए इसको कर पाएंगे और क्या बढ़िया। चलिए कितना स्टूडेंट जुड़ा है पहले यह तो देख लूँ। चलिए शिवानी जी जुड़े हैं, क- खुशबू जी, आरती जी, चलिए प्रिया, मोनिका, सभी स्टूडेंट बहुत ही बढ़िया जुड़े हुए हैं गाइस। बिल्कुल इसी तरीके से मेहनत कीजिएगा। चलिए 99 नंबर का ऑप्शन नंबर ए क्या होगा? पक्षी विज्ञान। यह क्या सर जी, इसे क्या बर्डमैन भी कहा जाता है, यह भी ध्यान रखना है। चलिए सलीम मोइनुद्दीन अली को पक्षी विज्ञान के लिए प्रसिद्ध, सलीम अली को पक्षी, आ, पक्षी विशेषज्ञ भी कहा जाता है, यह भी ध्यान रखना है। इसे इंडियन बर्ड पुस्तक लिखी है, इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी, अगर एग्जाम में पूछ ले आपसे कि इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी तो कौन सी पुस्तक लिखी सर जी, बर्ड, आ, इंडियन बर्ड पुस्तक लिखी, यह भी ध्यान रखना है। उसके बाद सलीम, आ, सलीम अली पक्षी विज्ञान एवं संस्कृत विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है, तो ये कोयम्बटूर में स्थित है। और पर्यावरण शिक्षा केंद्र कहाँ स्थित है, अहमदाबाद में स्थित है। तो इतने सारे कंसेप्ट आपको ध्यान रखना है। चलिए बस आपका साथ चाहिएगा इस समय, आपको सिलेक्शन दिलवाना है, यही मैं चाहता हूँ कि आप अपने पेरेंट्स का और हमारा नाम रोशन करें। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग सर जी नेक्स्ट क्वेश्चन के जो हंड्रेड है, हंड्रेड क्वेश्चन की ओर बढ़े हम लोग। देखिएगा क्या है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक एंथ्रोपाइड के तीन सुपर फैमिली में से एक नहीं है। क्या पूछा सर जी, नहीं है पूछा है, गलतियां बिल्कुल ना करें, क्वेश्चन को दो बार रिपीट करके पढ़ा करें। नए जमाने के बंदर, पुराने जमाने के बंदर, होमिनाइड्स या फिर आपका एंथ्रोपिथेकस। चलिए चलिए ओके, आपने क्लास एट्थ में पढ़ा है, बिल्कुल सही। चलिए आ, बताइए आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा आपको। चलिए okay okay very good, Deepa ji बोल रहे हैं बिल्कुल सही। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। क्या होगा, ध्यान रखना था, क्या होगा, एंथ्रोपिथेकस, क्या होगा, Anthropithecus, option number D right answer होगा। अगर आपका हंड्रेड का क्या होगा डी तो बिल्कुल सही होगा। अगर बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार और बहुत ही बेहतर आंसर होगा। चलिए मानव विका-, मानव का विकास ड्रोपिथेकस नाम, मानव से हुआ है, यह ध्यान रखना है। चलिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है यह जो है, आगे बढ़ते हैं तब तक हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए खालिस्तान तत्वों और मानव जैसी प्रजातियों जैसे कि बंदर, वानर, वन मानुस आदि के व्यवहार का अध्ययन का, का क्या कहलाता है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। एंथ्रोपोलॉजी तो आपको बताना है, इसको आप लोगों को कट करके आंसर बताना है। देखिए एंथ्रोनोबॉडी या फिर आपका प्राइमेटोलॉजी, आपका एपोलॉजी। तो देखिए कैसे हमें कट करना है। जैसे कि आप लोग आंसर करते हैं, आपने कुछ पढ़ रखा है, जैसे कि एंथ्रोपोलॉजी पुष्पों का अध्ययन कराता है सर जी, तो इसे हम लोग कट कर देंगे कि ये हो नहीं सकता। इस तरीके से मतलब आपको सही आंसर करना है कि क्या कहलाता है। चलिए एंथ्रो एंथ्रोपोलॉजी होगा क्या, चलिए सभी स्टूडेंट बताइएगा।
जितना भी स्टूडेंट है सही आंसर आना चाहिए। चलिए ओके, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। सभी के आंसर मैं चेक करूंगा अभी। चलिए ओके, बहुत ही बढ़िया। चलिए अलग अलग आंसर आ रहे हैं आप पे, फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, देखते हैं क्या आंसर होगा। चलिए तो इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी आपका बहुत ही बढ़िया और बहुत ही शानदार आंसर होने वाला है। ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी बिल्कुल सही होगा। कंप्यूटर महाशय भी जाना चाहेंगे ऑप्शन नंबर सी के साथ। स्टूडेंट आप लोग जो जुड़े हुए हैं, ऑप्शन नंबर सी भी बहुत ही है। चलेगा, आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपको यह फैक्ट प्रोवाइड किया जा रहा है, इसे आप लोग को लर्न करना है। चलिए आगे बढ़ते सर जी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा मकड़ियों का अध्ययन है? तो मकड़ियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, क्या आपको पता नहीं है क्या? आर्कोनोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, एपियोलॉजी, साइनोलॉजी। चलिए बताइए। I am also right, बिल्कुल मनीषा जी बिल्कुल सही कहा। और जो स्टूडेंट न्यू है गाइस, मुझे बता दीजिए करें कि आप लोग न्यू है, ताकि जो है आपको पीडीएफ क्लास का टाइमिंग सभी पता होना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा मकड़ियों का अध्ययन है, तो आपको बताना है। चलिए okay, very good, very good, बहुत ही बढ़िया आंसर कर रहे हैं आप लोग गाइस। चलिए okay okay, Priya, Manju option number A. सभी स्टूडेंट क्या ऑप्शन नंबर ए के साथ जाना चाहता है? बिल्कुल सही एंड बिल्कुल सही। क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए आपका राइट एंड राइट होने वाला है। आर्कोनोलॉजी, आर्कोनोलॉजी मकड़ियों का अध्ययन कहलाता है। एंथ्रोपोलॉजी मानव के पक्षियों का अध्ययन कहलाता है। एपोलॉजी कहलाता है माफ़ी मांगने संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है? एपोलॉजी। तो यह सब कुछ आपको ध्यान रखना है, important, very important and very important है। चलिए बढ़े के हम लोग आगे। एक बार सभी स्टूडेंट से चाहूँगा मैं कि थम्स अप जरूर से करते रहिएगा बीच बीच में, ताकि मेरा मोटिवेशन बना रहे। चलिए सर जी नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। सेरोलॉजी, सेरोलॉजी खालिस्तान का अध्ययन क्या है? मच्छर का, छिपकली का, तिलचट्टे का या फिर सांप का? चलिए अंजू जी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और समय हमारा छः बजे से स्टार्ट होता है, छः से नौ बजे तक लाइव जुड़े। चलिए सिलेक्शन लेना है, बिल्कुल जुड़े रहिएगा। चलिए चलिए कोमल जी बिल्कुल न्यू है, आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कीजिएगा पीडीएफ के लिए।
चलिए निशा जी बी आ रहा है, बहुत ही बढ़िया। काजल भी आ रहा है, आपके अलग अलग आंसर आ रहे हैं। चलिए कंप्यूटर वहाँ से किसके साथ जाना चाहेंगे, जल्दी से बताइए कंप्यूटर वहाँ से किसके साथ जाना चाहेंगे? हम जाना चाहेंगे त्रिवेणी जी के साथ, मतलब option number B. Option number B अगर आया है बिल्कुल। सोरोलॉजी जो है आपका छिपकली का अध्ययन कहलाता है। किसका अध्ययन कहलाता है सर जी? चलिए अमित जी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, वहाँ पर आपको पूरी पीडीएफ और सभी अपडेट प्रोवाइड होती है। चलेगा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी होगा। और ऑफियोलॉजी जो है सर्पों का अध्ययन कहलाता है, एंटोमोलॉजी कीटों का अध्ययन कहलाता है और जीरोंटोलॉजी वृद्धावस्था का अध्ययन कहलाता है। क्या आपने सभी को पढ़ लिया है क्या? अगर नहीं पढ़ा होगा तो ध्यान रखना है, आपको पढ़ना है। क्या पढ़ना है? जो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ इसे पढ़ना है, घर पे आपको पढ़ना है। कल वाली क्लास में पूछूंगा और नहीं बताएंगे तो एक कान के नीचे बजाऊंगा, ठीक है गाइज। अब आपको क्योंकि पूरा मैं पूरा आपको अपना हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ गाइस, आपको पीडीएफ दे रहा हूँ फ्री में और आपको इतना कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ, फिर भी अगर आप लोग मेहनत नहीं करते तो देखिए लॉस आपका होगा, पर मैं तो चाहता हूँ कि लॉस भी आपका ना हो। चलिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य का अध्ययन करता है? मनुष्य के अध्ययन को क्या कहा जाता है? चलिए ओके वेरी गुड। निम्नलिखित में से मनुष्य के अध्ययन को क्या कहा जाता है? आर्कियोलॉजी कहा जाता है, आर्कियोलॉजी कहा जाता है, या फिर आपका एंथ्रोपोलॉजी या फिर एंड्रोलॉजी कहा जाता है। 104 नंबर का क्वेश्चन बहुत ही शानदार है और बहुत ही बढ़िया है। चलिए आप लोग कमेंट्स करना है कि सर क्या आंसर होगा इसका। बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही शानदार आंसर है। ऑप्शन नंबर क्या होगा? एंथ्रोपोमोलॉजी बिल्कुल मनुष्य का अध्ययन कहलाएगा। ऑप्शन नंबर सी क्या आपका सही होगा? चलिए ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। एंथ्रोलॉजी अलग है, एंथ्रोपोमोलॉजी अलग है, सभी जो है अलग अलग है। थोड़ी सी गलती से आप लोग क्या आंसर गलत कर लेंगे। एंथ्रोपोमोलॉजी अलग है, एंथ्रोलॉजी अलग है, दोनों दोनों अलग है, आप लोग यह गलती ना करें। चलिए बिल्कुल गलतियां होती है तो गाइस यहीं पे गलतियां होगी, एग्जाम हॉल में आप लोग गलतियां नहीं करेंगे। ऑर्निथोलॉजी क्या है? पुरातात्विक विज्ञान का अध्ययन कहलाता है। और इक्थोलॉजी क्या कहलाता है? मछलियों का अध्ययन कहलाता है, यह ध्यान रखना है। और वृक्ष उत्पादन का अध्ययन क्या कहलाएगा? तो वृक्ष उत्पादन का जो है अध्ययन आर्बोरिकल्चर कहलाएगा। तो यह सब कुछ ध्यान रखना है। चलिए संडे के दिन टेस्ट लिया करेंगे और जो भी स्टूडेंट टेस्ट में अच्छा स्कोर गेन करेगा उसे हम लोग उचित एक उपहार प्रदान करेंगे। तो बस आप सभी चाहिए, मुझे सभी चाहिए, इसलिए जो है यहाँ पर यह कंटेस्ट जो है मैं जल्दी ही स्टार्ट करने वाला हूँ, ठीक है गाइस। चलिए राधा जी डेट की नहीं बढ़ी है neet की डेट। सबसे जहरीली मछली कौन सी है? चलिए बताइए।
चलिए ओके, कैसा गिफ्ट मिलेगा आपके लिए, बिल्कुल स्पेशल गिफ्ट है गाइस, वो तो हम अभी नहीं बता पाएंगे आपको। चलिए जो टॉप करेगा, जो भी स्टूडेंट टॉप करेगा उन्हें उचित उपहार दिया जाएगा। अब वो उपचार उपहार कौन सा होगा गाइस, वो तो स्पेशल है आपके लिए। चलिए उसमें हमने आपके कितने क्वेश्चन करवाएंगे, 50 क्वेश्चन, और 50 में जो भी टॉप रहेगा उसे एक उपहार दिया जाएगा। उसमें मैं केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी तीनों क्वेश्चन सम्मिलित करूंगा। चलेगा, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, सबसे जहरीली मछली कौन सी है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम हॉल में आते हैं। और क्या बी का ऑप्शन नंबर ए आ रहा है क्या? अगर आपने ऑप्शन नंबर ए प्रयास किया है स्टोन फिश तथा फगू मछली, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा। इससे दुगने स्टूडेंट चाहूँगा मैं कि फिजिक्स की क्लास में आइएगा, इसके फिजिक्स की क्लास अभी थोड़ी देर बाद आपकी स्टार्ट होगी। चलिएगा आगे बढ़ते हैं हम लोग। मत्स्य वर्ग प्राणी असममिति वाले जंतु होते हैं, इसका हृदय विषमी होता है और ये केवल अशुद्ध रक्त की क्या करते हैं, पंप कहलाते हैं, मतलब इसमें अशुद्ध रक्त ही बहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लाइक क्यूर्स लाइक, ठीक है, होमोपैथी, होम्योपैथिक सिद्धांत प्रस्तुत किया। यह सिद्धांत जो है किसने प्रति-, प्रतिपादित किया, किसने दिया, आप लोग को यह बताना है। हिस्टोक्रेटस ने दिया था, सैमुअल ने दिया था, सैमुअल कार्नबल ने दिया था, या फिर जाम्स वितोकल्स ने दिया था। चलिए बताइएगा गाइस। बिल्कुल आप तक ही पहुंचेगा गाइस, बिल्कुल आपको उसका टेंशन नहीं लेना है, उपहार तो आप तक पहुंचेगा ही पहुंचेगा। कैसे पहुंचेगा, क्या मिलेगा, वह तो बिल्कुल आपका स्पेशल है। चलिए इस बीच का चैप्टर का टेस्ट होगा गाइस, फिजिक्स के क्वेश्चन, उसमें केमिस्ट्री के क्वेश्चन और उसमें बायोलॉजी के क्वेश्चन, तीनों क्वेश्चन मिक्स रहेंगे। चलिएगा आप तक उपहार पहुंच जाएगा जहां पर भी आप होंगे। चलेगा, वेरी गुड। क्या आंसर होगा यहाँ पर, चलिए बता पाएंगे आप लोग। 106 नंबर का आंसर क्या होगा? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट होगा, सैमुअल हार्नीमैन इसका करेक्ट आंसर होगा गाइस। अगर आपका option number A answer, option number B आ रहा है, बिल्कुल सही एंड बिल्कुल सही होगा। ठीक है गाइस, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी कितना स्टूडेंट ने कर पाया है। चलिए जितना स्टूडेंट ऑप्शन नंबर बी किया है बिल्कुल सही एंड बिल्कुल सही होगा। चलिए होम्योपैथिक के पिता किसे कहा जाता है? तो हैनीमैन को कहा जाता है। एग्जाम हॉल में आए अगर आपको कि हैनी होम्योपैथिक के पिता महा किसे कहा जाता है, तो क्या लिखेंगे, सॉरी गाइस, होम्योपैथी के पिता महा किसे कहा जाता है? हैनीमैन को कहा जाता है। और ये कहाँ के थे? तो जर्मनी के थे। कहाँ के सर जी? ये जर्मन वैज्ञानिक थे, जर्मनी से बिलोंग करते थे। चलिए आगे बढ़े के हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सर जी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सील मछली द्वारा किए गए आवाज़ को क्या कहते हैं? सील मछली द्वारा किए गए आवाज़ को क्या कहते हैं? बार्क कहेंगे, मुंह कहेंगे, स्क्रीच कहेंगे, या फिर आपका ग्राउल कहेंगे। चलिए चलिए ऑफलाइन के लिए गाइस कुछ भी नहीं मिल पाएगा, जो भी जुड़ना है आपको लाइव जुड़ना पड़ेगा। और टेस्ट जो होगा संडे के दिन होगा। अब संडे के दिन तो आपकी सभी छुट्टी तो रहती ही होगी। चलिए तो संडे के दिन हम लोग टेस्ट लेंगे। चलिए बताइएगा वो वेरी गुड। अगर आप सभी स्टूडेंट बहुत ही बढ़िया प्रयास कर रहे हैं और क्या बेहतरीन आंसर आ रहे guys, very good very good. क्या होगा, अधिकतर स्टूडेंट कंप्यूटर महाशय के साथ जाना चाहेंगे क्योंकि उन्होंने ऑप्शन नंबर ए किया। क्या होगा, बार्क। क्या होगा, बार्क। इसका correct answer and correct answer होगा। सील मछली द्वारा किए गए आवाज़ को क्या कहा जाता है, तो उसे बार्क कहा जाता है। चलिएगा, कुत्ते के भौंकने को बार्क कहते हैं। कुत्ते अगर भौंकता है उसे भी बार्क कहते हैं। मछली में प्रोटीन की मात्रा सर्वाधिक होती है, इसलिए आपको क्या खाना चाहिए सर जी, मछली को खाना चाहिए। और मछली गलफड़े से श्वास लेती है, यह तो सभी बच्चों को पता है, ठीक है। मछली कहाँ से सांस लेती है सर जी, गिल्स के द्वारा, गलफड़े के द्वारा सांस लेती है। चलिए ये कौन है जी, राधा जी इतना लेट हो चुके हैं, अभी तो हमारा समाप्त होने का आया है और आप अभी जुड़े हुए हैं। चलिएगा आगे बढ़ते हैं सर जी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। निम्नलिखित में से कौन जीव मोलस परिवार से संबंधित है, मतलब मोलस का वर्ग से संबंधित है। काकरोच, घेंगा, कछुआ, स्टारफिश। तो मुझे जल्दी से बताइए काकरोच का रंग, काकरोच का ब्लड का रंग कैसा होता है। चलिए, क्या अभी तक आपने पढ़ा है तो आप लोग को तो बता पाएंगे सर जी। चलिए चलिए बिल्कुल बिल्कुल आपका पूरे डाउट मैं बताऊंगा इस अंतिम में आपने बातें blue blue blue, very good very good very good. चलिए ब्लू भी कर रहे हैं, कोई वाइट कर रहा है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, अलग अलग आंसर आ रहे हैं। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे, बिल्कुल ब्लू सही आंसर कर रहे हैं आप लोग। इसमें खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, यह भी आपको ध्यान रखना है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर देखेंगे गाइस कि क्या होगा। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, क्या होगा, घेंगा। अगर आपने घेंगा प्रयास किया है बिल्कुल सही एंड बिल्कुल सही। कंप्यूटर महाशय घेंगे के साथ जाना चाहेंगे, मतलब ऑप्शन नंबर बी के साथ जाना चाहेंगे। अगर आपका भी ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल सही एंड बिल्कुल सही होने वाला है। चलिए यहाँ पर ध्यान रखना है, मोलस्क का संघ के समान लक्षण, सामान्य लक्षण सिर, अंतराल और पाद में विभक्त होते हैं। इस संघ में जो होता है आपका कवच उपस्थित होता है, किसमें सर जी, आपका मोलस्क का संघ में। आहार नाल पूर्ण विकसित होती है मोलस्क का संघ में। इसमें जो है आपका श्वसन गिल्स या टीनी, टीनिडिया द्वारा होता है, यह भी संघ का। और आपका उत्सर्जी अंग क्या होता है इसमें, रक्त के द्वारा होता है। रक्त क्या होता है, रंगहीन होता है। रक्त क्या होता है सर जी, रंगहीन होता है, यह भी ध्यान रखना है आपको। किस वर्ग में, मोलस्क का वर्ग में। और ऑक्टोपस जो है आपको ध्यान रखना है, यह मोलस्क का संघ का ही है। ऑक्टोपस क्या है सर जी, ऑक्टोपस का होता है ब्लड क्या होता है सर जी, ब्लू होता है। और मैंने आपसे क्या पूछा था, क्या पूछा सर जी हमने, का।
क्या होता है, वाइट होता है। ठीक है, इसे आगे बढ़े क्या हम लोग, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। चलिए इतने कम स्टूडेंट क्यों आ गए, इससे दुगुने स्टूडेंट चाहिए था हमें तो। चलिए क्लैपिंग करने के लिए और दो स्टूडेंट कम है तो क्लैपिंग जरूर करना है, दो स्टूडेंट जोड़िए और क्लैपिंग जरूर से सभी स्टूडेंट कीजिएगा। हाँ सर मजा आ गया, मज़ा आ गया। चलिए देखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे सभी स्टूडेंट। देखिएगा निम्नलिखित में से किस जीव को सोशल इंसेक्ट नहीं कहा जाता? मधुमक्खी, झींगा, आपका टर्माइट या फिर आपका चींटी। चलिए सभी स्टूडेंट बताइएगा। Very good very good Sarita ji, okay. चलिए ओके, चलिए इस क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए। अब क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में किस जीव में सोशल इंसेक्ट नहीं पाया जाता है या नहीं कहा जाता है? ऑप्शन नंबर क्या इसका राइट होगा? क्या आप लोग बेहतर कर पाएंगे इस क्वेश्चन को? चलिए तो ऑप्शन नंबर बी अगर आपका आया है बिल्कुल सही होगा, झींगर। ठीक है चलिए क्रिकेट्स इसका सही आंसर होगा, झींगुर अगर आपका आया है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही एंड बिल्कुल सही होने वाला है। तो कंप्यूटर महाशय किसके साथ जाना चाहेंगे? ऑप्शन नंबर बी के साथ जाना चाहेंगे। कंसेप्ट देखिएगा, कंसेप्ट क्या है इसके, देखिएगा दीमक भी सामाजिक कीट्स है, जैसे कि आपका क्या सर जी, चींटी, क्या सर जी, जैसे कि चींटी सामाजिक, आ, सामाजिक कीट है, वैसे ही आपका दीमक भी सामाजिक कीट है, यह ध्यान रखना है। चींटी सामाजिक प्राणी है जो क्या है, स्रव विभाजन प्रदर्शित करती है। चींटी अपने 600 गुना वजन उठा सकती है। ओके, वो बहुत ही बड़ा यहाँ पर कंसेप्ट आपके सामने निकल के आया है कि चींटी अपने से 60 गुना वजन उठा सकती है। चींटी के डंक में कौन सा सर जी, मेथोनाइक अम्ल पाया जाता है और यही मेथोनाइक अम्ल क्या करता है, अगर चींटी के काटने से देखिएगा वह उतना भाग क्या होता है, फूल जाता है। प्रैक्टिकल आप लोग कर सकते हैं या फिर प्रैक्टिकल आपने किया होगा तो आपको पता होगा। चलिएगा आगे बढ़ते हैं हम लोग सर जी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, मानवीय विकास से संबंध में हाल ही में खोज की गई कड़ी कौन से जीवा, जीवाश्म की खोज की थी? लूसी, होमो न, नलेडी या फिर आपको होमोसेपियंस या फिर आपका ऑस्ट्रियोपिथेलिस। चलिए ओके, वेरी गुड गाइस, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। चलिए मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है आप लोग को बताइए। ऐसा तो नहीं लग रहा है कि सर बोर लग रहा है हमें, कंटेंट में मज़ा आ रहा है आपको? चलिए बोर तो होना नहीं है आपको, बिल्कुल आपको बने रहना है। अगर सिलेक्शन लेना है तो मज़ा आना चाहिए। चलिए देखते हैं कितना स्टूडेंट बिल्कुल जुड़ा हुआ है और क्या मेहनत कर रहा है। चलिए अभी तो भाई गाइस आपका ध्यान कहाँ रहता है? मेथुनिक अम्ल होता है।
चलिए बिल्कुल कॉकरोच का वजन, कॉकरोच का जो है ब्लड वाइट ही होता है और आपका ऑक्टोपस का ब्लड आपका ब्लू होता है। चलिए इस क्वेश्चन को बताएंगे गाइस आपको आंसर क्या होगा। चलिए कंप्यूटर वहाँ से किसके साथ जाना चाहेंगे, कितने स्टूडेंट के साथ जाना चाहेंगे देखते हैं। चलिए अभी तक सही आंसर तो नहीं किया है आपने। मानवीय विकास के संबंध में हाल ही में खोजी गई होम नीडल्स इसका सही आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, कंप्यूटर महाशय ऑप्शन नंबर बी के साथ जाना चाहते हैं बट अभी तक ऑप्शन नंबर बी नहीं होगा। चलिए क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट। चलिएगा ध्यान रखेंगे आए मानव, आ, मानव के प्रथम जीवाश्म। चलिए ओके, बहुत ही अलग अलग प्रयास आ रहे हैं आपके। चलिए मानव उत्पत्ति यह इंपॉर्टेंट नहीं है, होमोसेपियंस आधुनिक मानव का नाम है, ये भी ऐसा क्वेश्चन तो आएगा नहीं। चलिए इजी क्वेश्चन तो आएगा नहीं, इजी फैक्ट है यहाँ पर जो दिया है मैंने। चलेगा देखिए मनुष्य के वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस का अर्थ क्या है, तो बताना है आपको सर जी होमोसेपियंस का अर्थ क्या है। चलिए <coughs> चलिए सभी स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, मानव के वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस का अर्थ क्या है। तो बहुत ही बढ़िया है, अगर आपका इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है तो बिल्कुल सही एंड बिल्कुल सही होगा। क्या होगा? वाइज होमोनिड्स इसका सही आंसर होगा। ठीक है, तो कितना स्टूडेंट ऑप्शन नंबर सी के साथ जाना चाहता है? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी आंसर होगा, सी नहीं होगा। तो ध्यान रखना है, बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़े क्या हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए क्या होगा नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को बनाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पाचक एंजाइम नहीं है? हमसे क्या पूछा सर जी, पाचक एंजाइम नहीं है, यह हमसे पूछा गया है। देखिएगा प्रोटीएस होगा, एमिलेस होगा, लाइपेज होगा या फिर आपका सुपर ऑक्साइड डी, डिस्मुटेस होगा। चलिए सही आंसर बता दूं कि मैं आपको क्या होगा इसका सही आंसर। कंप्यूटर महाशय किसके साथ जाना चाहेंगे और क्या बेहतर आंसर होगा। तो आप सभी का अगर ऑप्शन नंबर डी आ रहा है तो बिल्कुल सही एंड बिल्कुल सही होने वाला है। कितना होगा सर जी, क्या आंसर होगा? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगर आपका सुपर ऑक्साइड इसका सही आया है, बिल्कुल सी डी वाले बिल्कुल सही है, मनीषा जी बिल्कुल सही है, त्रिवेणी दी, दिव्या, महिमा, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार ऑप्शन नंबर डी आंसर कर रहे हैं, डी वाले बिल्कुल करेक्ट है। चलिए ये तो मुझे होमवर्क देना था बट मैंने होमवर्क नहीं दिया, आंसर पहले आपको बता दिया। चलिए तो सभी स्टूडेंट को बताइएगा क्लास कैसी लगी। अगर कंटेंट आपको मज़ा आया होगा, अगर जो भी स्टूडेंट न्यू होगा गाइस तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आपको समय सही समय पर सभी अपडेट मिलती रहे। फिजिक्स की क्लास में स्टार्ट कर रहा हूँ, थोड़ी देर बाद चलेगा। तो सभी स्टूडेंट से चाहूँगा मैं कि फिजिक्स की क्लास में एक बार जुड़िए, आपको मज़ा आएगा, बहुत ही शानदार। आप लोग विदिन बिना पेन जो डरते हैं ना गाइस कि न्यूमेरिकल सर हमसे सॉल्व नहीं हो पाते हैं, अगर आप लोगों ने क्लास देख लिया तो आप बिना पेन पेपर के, बिना सॉल्यूशन के आंसर बता पाएंगे, ठीक है गाइस। और जो भी ऑफलाइन देखता है, जो भी स्टूडेंट ऑफलाइन जो क्लास को देखता है तो अपना रिव्यू जरूर प्रदान करे गाइस। टेलीग्राम ग्रुप का नाम समाधान स्टडी है और इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं समाधान। वहाँ से आप लोग अपने जितने भी कमेंट्स हैं, जितने भी डाउट है, हमसे मैसेज के माध्यम से पूछ सकते हैं। चलिए फिजिक्स की क्लास में आपको आना है। अभी सभी स्टूडेंट से चाहूँ मैं कि सभी स्टूडेंट फिजिक्स की क्लास को ज्वाइन करें। neet लेवल की ही आपकी मैं प्रिपरेशन करवा रहा हूँ गाइज, ताकि आपका P N S T, A N M, DIET, veterinary सभी एग्जाम क्रैक कर सके आप लोग। चलिए थैंक यू वेरी मच, आपका ऐसे ही प्यार बना रहिए। अभी तक जिन स्टूडेंट ने लाइक नहीं किया है जल्दी से जाइए और लाइक की बटन जरूर से दबाइए गाइस। जय हिंद, वेलकम बैक। अगर किसी को डाउट है, किसी को परेशानी है, कमेंट सेक्शन है, पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में जो भी स्टूडेंट जुड़ा हुआ है, इंस्टाग्राम, हर जगह आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो पीडीएफ की बिल्कुल भी परेशानी ना कीजिए। चलिए मिलता हूँ आपको, फिजिक्स की क्लास अभी स्टार्ट हो रही है थोड़ी देर बाद। आप सभी से चाहूँगा मैं कि फिजिक्स की क्लास को ज्वाइन करें। बेसिक से आज प्रारंभिक यूनिट एंड मेजरमेंट से स्टार्ट कर रहा हूँ। जय हिंद, वेलकम बैक, नमस्ते।